ये गोरखपुरिया भौजी लगातार टारगेट कर रही थी malti Chauhan को।
मैंने उसको सम, मैंने उसको समझाया ना थोड़ा ब्रा दिखा दो थोड़ा पैंटी दिखा दो पैसा मिल ही जाता है तो कमाए का है।
करो है आज।
सबका सब मर्द साला निठल्ला निकम्मा हो जाएगा एक वक्त ऐसा को तो इन लोगों ने रंगमंच बना दिया है।
खुद ही मजाक बनाया है लोगों ने।
एक कहता भेड़िया आया भेड़िया आया, आया लो सही में भेड़िया आया तो कोई आया ही कब ये लोग नाच रहे हैं कब मुंह धो रहे हैं कब हग रहे हैं कब मुँह रहे हैं साला सब का सब सोशल मीडिया पे लोग डाल के रख दिया है।
हाँ।
तो ये चीजों पे रोक नहीं चलाने वाला था कितना भी पैसा कमा ले बुद्धि थोड़ी इसकी बदल जाती बुद्धि तो वही रहता।
लगनी चाहिए। हम्म। गोरखपुरिया भौजी से आपने माफी नहीं मांगा है।
आई भाई
जी प्रणाम, स्वागत है आपका Sach Bihar में और हमें sumit Kumar. देखिए बिहार में जो कंटेंट क्रिएटर हैं वो किस तरह से कंटेंट करके और लोगों को इंटरटेन कर रहे हैं वो तो आप देख रहे हैं, वो वाकिफ होंगे। इसी बीच malti Chauhan भोजपुरी, अ, गोरखपुरिया भौजी और जिस तरह से उसके पति का रोल है malti Chauhan का और उसके बाद उसका डेथ होता है, ये बहुत सवालों के घेरे में है कि आप जिस तरह के कंटेंट बना रहे हैं वो कितना लोगों को मानसिक तौर पर टॉर्चर कर रहा है और क्या उसका इस्तेमाल आप वास्तविक जीवन में जो कुछ भी कर रहे हैं क्या मीडिया में, सोशल मीडिया में ला सकते हैं क्या। और इसी का देन कहीं ना कहीं malti Chauhan के साथ जो कुछ भी हुआ, अब इस पे पूरी तरह से जो भी बात विवाद चल रहा है इसमें गोरखपुरिया भौजी का रोल आता है और उसके बाद से मीडिया के लोग जब सवाल पूछते हैं तो चिढ़ जाती है। Veena Manvi जी हैं हमारे साथ महिला विकास मंच से और लगातार इस मुद्दे पे जब से malti Chauhan का डेथ हुआ बोल रही हैं और बल्कि गोरखपुरिया भौजी अब तो आपको टारगेट भी कर रही है, कह रही है कि आप माफ़ी मांग ली। तो हम सुनने आए हैं कि जो कहती है कि हम अश्लीलता के खिलाफ लोगों से सवाल उठा रहे हैं, गोरखपुरिया भौजी पे भी सवाल उठा रहे हैं, उन सब लोगों पे उठा रहे हैं, तो गोरखपुरिया भौजी से आप माफ़ी क्यों मांगने लगे?
भाई ऐसा है, अब वो बोल रही है तो उसका मानना ना मानना तो अपने ऊपर है, लेकिन दुनिया समझ रही है कि मैं उससे क्यों माफ़ी मांगूंगी।
हम्म। हम्म।
ये बताइए, मैंने ऐसा कोई अपराध किया या वो मुझसे कौन सा तोप चीज़ होने जा रही है कि हम उससे अपनी, उससे मेरी लगभग उनतीस मिनट की बात हुई है आज, और बात के दरमियान मैंने पूछा है उससे कि तुम जो ये सब कर रही हो, नाम ले रही हो महिला विकास मंच का, क्यों ले रही हो, क्या प्रॉब्लम है?
हम्म। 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 हम्म।
तो बोली नहीं, आपकी जो अंबेडकर नगर वाली अध्यक्ष है उससे हमें प्रॉब्लम है, वो भी ना।
हम्म।
मुझे वहाँ से रिपोर्ट मिल रही थी, जो रिपोर्ट मिल रही थी वो मैं यहाँ बोल रही थी।
हम्म।
रही बात तमाम चीज़ों की, तो वही बात हो रही है, जो बातें ऑलरेडी सोशल मीडिया पे चल रही उसी बात पे हम बात कर रहे हैं।
सोशल मीडिया ऑलरेडी तो बात कर रहा है, ये गोरखपुरिया भौजी लगातार टारगेट कर रही थी malti Chauhan को।
हाँ, मैंने उसको सम, मैंने उसको समझाया है आज, उसे ये कहना चाहिए था कि आज मेरी बात वीना दी से हुई है और उन्होंने मुझे समझाया है, उन्होंने मुझे बोला है कि अगर तुम malti Chauhan के मैटर पे लॉयल हो और अगर तुम सही हो, लगेगा कि हाँ सही में तुम malti Chauhan को न्याय दिलाना चाहती हो, तो डेफिनेटली महिला विकास मंच तुम्हारा साथ देगी।
हम्म। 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 लेकिन वो तो देर, न्याय क्या दिलवाना चाहेंगे, वो बन भले रही हैं लेकिन सबसे ज्यादा उनके पर्सनल मुद्दे वो मीडिया में वही लाई हैं। वो इमोशनल सपोर्ट के लिए शायद मालती कॉल करती होंगी उन्हें, चूंकि महिला है, क्रिएटर भी हैं, लेकिन उसका वो फायदा उठा के सारे इन्फॉर्मेशन लोगों के बीच में रखे हैं।
उसका ये कहना है कि मेरे पास कुछ ऐसे एविडेंसेस हैं दीदी जिसको मैं दिखाऊंगी तो आप भी मेरी तरह बोलिएगा। तो मैंने उसको ये कहा है जो भी तुम्हारे पास एविडेंस है जाके आईओ को दे दो, ताकि उसके उसका केस स्ट्रांग हो सके, हाँ मजबूत हो सके।
हम्म। मजबूत हो, फैमिली को सपोर्ट मिले।
तो जाएगी, देगी, नहीं देगी तो फिर मैं फ्री होंगी तो जाऊंगी। अंबेडकर नगर वाली नहीं तो बनारस वाली अध्यक्ष जाके उसकी चीज़ों को देखेगी, जानेगी। लेकिन वो अगर बोल रही है तो देखना तो बनता है ना एक बार।
हम्म। हम्म।
होता है ना कि आखिर उसके पास है क्या, लोग जाने तो।
क्या क्या अब बाकी में अगर ऐसा प्रूफ है तो अच्छा बात है ना इस पे तो।
बिल्कुल, तो उसके पास अगर प्रूफ है तो ये बहुत बड़ी बात है, अगर वो बोल रही है तो तो हम देखना चाहेंगे।
हम्म।
और हम ऐसे नहीं है कि हल हल करके, भल भल करके, गाली दे के, गलौज करके, बहुत गंभीरतापूर्वक चीज़ों को देखनी पड़ती है। तो इसलिए मैंने बोला, उसको समझाया है आज।
चलिए ये तो डेथ वाली पहलू पे है, ये तो जो भी चल रहा है, लेकिन लोग कंटेंट परोसने के नाम पे अपनी ही पत्नी को प्रोडक्ट की तरह लोगों के सामने परोस रहा है, ये क्या?
भाई उसके लिए महिला विकास मंच बहुत जल्द यहाँ से नहीं, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट से हम एक पीआईएल फाइल करने जा रहे हैं, जिसमें यूट्यूबर्स के लिए, इंडिया के सभी यूट्यूबर के लिए एक नियम बनवाने का हम मांग करेंगे, जिसमें महिला का अंग प्रदर्शन, अश्लीलता पे रोक लगाने का डिमांड करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
बहुत जल्द हमें कोई कार्रवाई करनी पड़ेगी तो हमें जो करना है वो हम करेंगे। उसके पहले एक महीना हम समय देते हैं तमाम उन महिलाओं को और उन पुरुषों को जो अपनी बीवियों को नग्न अवस्था में परोस रहे हैं समाज के बीच में, उनसे पैसे कमा रहे हैं और पैसे कमाने के बाद जो है उस उसी की रोटी खा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो वैसा पुरुष भी क्या पुरुष भैया, मर्दानगी कहाँ चली गई? तुम कमाओ अपने बलबूते पे, बीवी का इज्जत करके।
हम्म।
एक तो ये कमीना आ, क्या सीटू सीटू बे, बेटू करके जो अश्लीलता परोसता है अपनी बीवी के साथ, जो प्राइवेट समय होता है पति पत्नी का, उसको तुम सड़क पे लेके आते हो।
विष्णु। हाँ हाँ हाँ, एक है। हम्म। हम्म।
तुम समझ रहे हो कि युवाओं पे क्या असर पड़ेगा?
हम्म।
इतना गंद मच गया।
ये गोरखपुरिया भौजी की जो बात कर रही है, ये भी तो यही करती है, ये अश्लील बातें करती है ये।
देखिए गोरखपुर नहीं, अश्लील बातें करती हैं या वो डांस करती है, मैंने ढोरी दिखाने वाले लोगों ने बोला है, लेकिन वो इतना ज़्यादा, वो महादेव इतना ज़्यादा गंदगी नहीं करता है जितना वो करता है।
हाँ। हम्म। हाँ, और लोग हैं, और लोग, हाँ।
ना हाँ, कन्हाई करके कोई है उसका, तो ये सब बहुत गंदगी।
हम्म।
आप सोचिए कि अगर ये चीज़ परोसा जा रहा है तो आज मालती का क्या हुआ?
हम्म।
ऐसे चीज़ का पाप का अंत होना ही होना है।
हम्म।
मालती ने भी यही बेवकूफ़ी की थी।
हम्म।
वो एक ऐसे भ्रम जाल में, मृग तृष्णा वर्ड है इन लोगों के लिए, मृग तृष्णा में लोग जी रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तुरंत नवधनाढ़ बनने की जो चाहत लोगों के बीच में आ रही है, उसका नतीजा मौत ही होता है, उसका नतीजा और कुछ नहीं होता है।
हम्म।
या तो वो चार दीवारी में डिप्रेशन के शिकार होंगे, या तो उन्हें सुसाइड करना पड़ेगा, या उनका मर्डर होगा, उसी का नतीजा।
हम्म। हम्म, यही होगा अंत, ऐसे ही होगा।
हाँ बिल्कुल,
तो इस तरह के कंटेंट के लिए आप सवाल उठाएंगे, लेकिन हम आपको बता दें कि मीडिया जब इस तरह के कंटेंट, जैसे रेप पीड़िता का, हम लोग रेप भी बोलते हैं तो हमारे कंटेंट को बहुत सेंसर करता है फेसबुक यूट्यूब, लेकिन जो रील्स के नाम पे नंगापन दिखा रहे, कॉमेडी के नाम पे, उन पे नहीं करता ही है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ उस पर नहीं करता है, ये यूट्यूब को आपको नहीं लगता यूट्यूब अपना मसाला अपने हिसाब से चलाता है?
हम्म। हाँ बताइए, न्यूज को सेंसर्ड कर दे रहा है वो।
हाँ, एक दिन, एक दिन मैंने अपने पेज से कि ये कातिलों को फांसी की सज़ा होनी चाहिए, मैंने डाल दिया तो मुझे रिस्ट्रिक्टेड कर दिया।
हम लोग हम्म। हम्म। उस पर रेस्ट्रिक्ट किया होगा।
हाँ, मैंने कातिलों का फांसी का डिमांड किया तो मुझे कर दिया।
हम्म। हम्म।
और ये नग्न अवस्था में परोसते हैं तो यूट्यूब को नहीं चाहिए कि कंपनी को कि वहाँ से एकदम रिस्ट्रिक्टेड करे इन लोगों के लिए, तो उसको तो मसाला, उसको साले को पैसा कमाना है ना वहाँ बैठ के अमेरिका में।
हम्म। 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 और ऐसे लोगों से ज्यादा इनकम होती है, लेकिन इन यूट्यूबरों को जो अपने पत्नी अपने घर वालों को मतलब इस तरह से लोग परोस रहा है ना, वो गंदा है। मतलब मालती चौहान का भी रोल यही है।
देखिए, समाज बहुत गंदगी है और इसमें आप तमाम अच्छे यूट्यूबर्स जो संदेश दे रहे हैं समाज को, उस पर बिल्कुल कार्य करना चाहिए।
हम्म।
नहीं तो एक वक्त ऐसा आएगा कि घर घर की बहू बेटी हर मर्द को एक आलत सी लग जाएगी, चलो ना थोड़ा ब्रा दिखा दो, थोड़ा पैंटी दिखा दो, पैसा मिल ही जाता है तो कमाए का है, सबका सब मर्द साला निठल्ला निकम्मा हो जाएगा, एक वक्त ऐसा आएगा।
हम्म। हम्म। यही करेगा फिर।
तो और क्या, यही परोस ही रहा है।
हम्म। तो मालती चौहान को अगर न्याय नहीं मिलता तो क्या आप उन उस मामले में भी जाएंगी, क्या करेंगे?
देखिए, मालती चौहान का अभी जैसे चौदह दिन का रिमांड में लिया है पुलिस युवराज को, युवराज को डेफिनेटली आजीवन कारावास होना चाहिए।
हम्म, हम्म। वो ये विष्णु
होगा। हाँ, विष्णु, सॉरी, हाँ विष्णु, विष्णु राज बेटा का ना, हाँ तो विष्णु राज को ये होना चाहिए, एक बच्चा
विष्णु राज को, युवराज बेटा है उनका। हाँ। हम्म। विष्णु राज को फांसी की मांग कर रही हैं आप, आजीवन कारावास।
फांसी नहीं, आजीवन कारावास। हाँ, इसमें कारावास बनता है क्योंकि अभी का जो लॉ चेंज हुआ है, आ, महिला का डेथ सास द्वारा हो, ससुर द्वारा हो या किसी के द्वारा हो, लेकिन सजा सिर्फ पति को ही होगी।
हम्म। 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 हम्म।
एक नया कानून अभी बना है प्रावधान।
हम्म। स्पेशली दस साल के शादी के भीतर कोई भी तरह का अननेचुरल डेथ होता है, सात साल या दस साल है जो भी, तो उसमें पति पे दहेज उत्पीड़न या बाकी मामले का आरोप लग जाता है।
हाँ बिल्कुल, हाँ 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 बिल्कुल। तो और मालती ने तो खुद अपना वीडियो मरने के पहले दे दिया कि मैं ससुराल जा रही हूँ, मुझे कुछ भी होगा तो मेरे मौत का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मेरा पति होगा।
हम्म। हम्म।
तो और क्या चाहिए?
मैम लेकिन इसमें मतलब ये भी है ना, ये लोग को समझ ही नहीं आता। जो शादी करवा रहा था उसको कहा जा रहा है कि वो कॉमेडी में करवा रहा था, तो क्या पता कि ये बात भी वो कॉमेडी में बोल रही है और हो गया रियलिटी में। किस बात को सीरियस लिया जाए, किस बात को कॉमेडी माना जाए,
बस वही है, जीवन, जीवन को तो इन लोगों ने रंगमंच बना दिया है।
खुद ही मजाक बनाया है लोगों ने।
एक कहता भेड़िया आया, भेड़िया आया, लो सही में भेड़िया आया तो कोई आया ही नहीं।
हाँ।
हाँ, तो वही जीवन को, लाइफ स्टाइल को इन लोगों ने रंगमंच बना दिया है।
हम्म। हम्म।
कब ये लोग नाच रहे हैं, कब मुंह धो रहे हैं, कब हग रहे हैं, कब मूत रहे हैं, साला सब का सब सोशल मीडिया पे लोग डाल के रख दिया है।
हम्म।
तो ये चीज़ों पे रोक नहीं लगनी चाहिए। अरे पर्सनल चीज़ क्यों, पति पत्नी बंद कमरे में सोने जब जाते हैं तो दरवाजा बंद होता है, अगर ससुराल में और भी लोग अवेलेबल हैं तो क्यों होता है?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जो प्राइवेट चीज़ जीवन का है वो प्राइवेट ही रहना चाहिए।
हम्म।
यहाँ तक कि पति पत्नी के झगड़े भी जब तक कोर्ट कचहरी में नहीं जाते हैं उसे बंद दरवाजे में ही, बंद दरवाजे में सुलझाना चाहिए। सड़क पे ले आते हो हर चीज़ को यार।
यहाँ तो दानवीर बन रहे हैं, शादी करवा रहे हैं रात में जाके।
तो रात में जाके शादी गई, पति देखिए कितना दरिया दिली दिखा रहा है, वो गुलाल चढ़ा रहा है कि सिंधु, वो तो बात की बात है, पोज भी ऐसा दिलवा रहा है, वो भी अपने आप में मर्दानगी वाला।
हम्म। लेकिन करवा रहा है। हम्म।
भाई हद है, ये ठेला चलाने वाला था, कितना भी पैसा कमा ले, बुद्धि थोड़ी इसकी बदल जाती, बुद्धि तो वही रहता।
हम्म।
एजुकेशन को क्यों कहा गया है कि बच्चे को शिक्षित होना ज़रूरी है, पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, अच्छे संस्कार रहेंगे तो अच्छी सोसाइटी रहेगा तो अच्छे कार्य करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो वही चीज़ हुआ, इजी मनी की आदत, इट्स ऑल इजी मनी.
तो गोरखपुरिया भौजी से आपने माफी नहीं मांगा है?
अरे भाई ऐसा बात है, अरे मांग भी लेंगे तो क्या हो जाएगा उसमें।
हम्म।
अगर वो मेरे माफ़ी मांगने से खुश है, हम बहुत दूसरे सिद्धांत के हैं।
हम्म।
अगर उसकी खुशी लग रहा है कि मैंने वीना मानवी को माफ़ी मंगवा दिया और ये सोच के वो खुश है तो उसे खुश रहने दो ना, क्या फ़र्क पड़ता है।
हम्म। चलिए अच्छा बात है, शुक्रिया मैम समय देने के लिए। और आई होप कि गोरखपुरिया भौजी आपको वो सबूत दिखाएंगे जिससे केस मजबूत हो।
हाँ हाँ, तो अब मुझे एक लगा कि नहीं, हल हल करने से ज़्यादा अच्छा है कि एक बार जाके वो बोली है कि
हाँ वो दिखाएं। हाँ हालांकि सबसे बड़ा नाम सोशल मीडिया पे हमारे कमेंट में भी जो लोग लिखता है वो गोरखपुरिया भौजी का ही लिखता है कि वो ट्रोल कर रही थी उसको।
हाँ ट्रोल कर रही थी।
हाँ
तो अभी देखते हैं क्या उसके पास है, जब देखेंगे उसके बाद आप लोगों को बताएंगे।
जरूर बताइएगा। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइए। और बात यही हो रही है कि जो है ना कि प्राइवेट कमरे के अंदर जो कुछ भी लोग करता है उसे सुरक्षित रखता है, लोगों के सामने नहीं लाता। लेकिन अब लोग दरवाजे की कुंडी तो चढ़ा रहे हैं, लेकिन कुंडी के अंदर जो कुछ भी कर रहे हैं उसे कैमरे में रिकॉर्ड करके दुनिया को दिखा रहे हैं। तो ये इस तरह की प्राइवेसी है। अपनी पत्नी को खुद मार्केट में उस हवसी नज़रों से देखने वाले लोगों के सामने परोस रहा है और उसके बाद वो सवाल उठाता है। तो जो कुछ भी हुआ वो आपके सामने है। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके बताइए। और गोरखपुरिया भौजी के रोल क्या है ये तो ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए Sach Bihar. नमस्कार।